नमस्ते बाड़को ये सब देखते आपको क्या याद आता है प्राहें संगरालाई बराबर ने प्राहें संगरालाई ने मुलाकात लीदी छे बदगाए प्राहें संगरालाई ने हिंदी माँ चीरियागर कहे छे अन्ने आजे आपने फरी थी चीरियागर नी सेर करवानी छे पन तिया जैने ने गरे बेठा बेठा कारण के हिंदी मां पांच मों पार्ट छे चीरियागर की सेर तो चलो सब चीरियागर की सेर करने के लिए तयार हो जाओ सबसे पहले तो चीरियागर की से कहते है चीरियागर एक जगल का नाम है वहाँ पर प्रसू और पक्सी को देखने के लिए रखा जाता है और सब लोग वहाँ जाकर उन्हें देखते हैं और आनंद लेते हैं बच्चो कल गीता अपने दादाजी के साथ चिरियागर गए थी तो आज हम देखेंगे कि गीता ने चिरियागर में क्या क्या देखा उसने वहाँ एक सेर का पिंजरा देखा और पिंजरे के पास बहुत सी बीड थी जब सेर गर जा तो सब डर कर पीछे हट गए सेर के पिंजरे के सामने बंदर का पिंजरा था वहां गीता ने देखा कि बहुत सारे लोग बंदरों को मुनफलिया और केले खिला रहे थे परन्तु डादा जीनी कहा कि गीता देखो वहां वहां पे बोड था उसमें लिखा था चिरिया घर के जानवरों को खाना देना मना है तमने पर खबर चेने बाळको आउबोड जोली छेने प्राणी संगराले मा आपने त्याना जानवरों में खावानू अप्वानों होतु नथी झाहरे एन उजम्मानों टाय काईं टाएचै यले त्याना लोकोज तेन ने खावानों अपे छे उसके बाद गीता बोल उठी कि दादा जी वह देखे काले मुँवाला बंदर दादा जी वह सुनकर हस पड़े उन्होंने कहा कि बिटिया वह बंदर नहीं है वह तो लंगूर है लंगूर का मुँँ काला होता है लंगूर के बारे में बात करते हैं लंगूर एक विशेज प्रकार का बंदर है जिसका मुँ काला होता है और पूच थोड़ी सी लंबी होती है उसके बाद गीता ने एक जगह पर गेंडा देखा जिसके नाग पर बड़ा सा सिंग था उसके पांस वाले बाड़े में गीता ने लंबी गर्दर वाला जिराफ देखा जो दीरे दीरे टहल रहा था बाड़े का मतलब क्या होता है बाड़े का मतलब होता है गीरा हुआ स्थान ये सब देखके गीता को बहुत मजाया वो तो दादा जी को खीच कर आगे ले गई वहाँ उसने देखा कि भालू दो पेर पर खड़ा था तो बच्चो अब तक गीता ने कौन-कौन से जानवर देखे सेर, बंदर, लंगूर, गेंडा, जीराप और भालू उसके बाद उसने देखा कि एक तालाब में रंग बेरंगी मचलिया और बतक तेर रही थी उसके बाद गीता ने दादा जी को दूसरी और इसारा करते दिखाते हुए कहा कि दादा जी वह देखिये पत्थर चल रहा है पत्थर चलता है बच्चो पत्थर नहीं चलता एसे ही दादा जी ने भी किता को समझाया कि बितिया वह पत्थर नहीं है वह तो कच्छुआ है कच्छुए को जब डर लगता है तब वह अपनी गर्दन और अपने हाथ पेर को अंदर छिपा लेता है इसके अंदर शिपाता है वो अपनी खोल के अंदर खोल क्या है खोल जो कच्छुए का उपर का भाग है वहाँ खोल है और खोल कच्छुए का रक्सक है उसके बाद गीता दोड़ कर आगे गई आगे उसने देखा कि तालाव में मगर तेर रहे है जैसे ही एक मगर ने अपना मुँख खोला तो गीता ने डर कर अपनी दादाजी का हाथ पकड़ लिया उसके बाद वह दोनों कुछ और आगे बढ़े उन्होंने आगे देखा कि वहाँ एक बड़ार सा पिंजरा है और वो पिंजरे में बहुत सारी चीडिया थी गीता तो ये सब देखके बहुत खुस हो गई उन्सने कहा कि दादाजी वह देखे वहाँ हरी अलत होता है हरी अलका मतलब क्या होता है बच्चों हरी अलका मतलब होता है हरे रंग वाला दादाजी ने कहा हाँ बेटिया और उधर भी देखो वहाँ पर सफेद वाला विदे जैसी काका कुवा है और इसे कादुआ भी करते हैं बाड़े को अटला बता सरस मजाना प्राणियों न जोई ने गीता ने तो बोज मजा आवी एने पन तेर के जे कई पन जानती थी ते दादा जी ने केवानी इच्छा थै अने गीता चहल कर बोली कि दादा जी इसमें से कु बाग में नाचता हुआ मूर भी देखा था दादा जी ने बताया कि सबसे बड़ा पक्सी सुतुर मूर्ग होता है सुतुर मूर ने कुजरादीमा साम रूप के वाई चै टीवी मा जोई उचने बद्धा ए और दादा जी ने सुतुर मूर को दिखाते हुए कहा कि वह सुतुर मूर तो पेड़ की छाओं में खड़ा है और चीडिया घर में हाथी और उन्त की सवारी भी हम कर सकते हैं सामने एक आइसक्रीम का ठेला था ब्रादा जी ने वहां अपनी लगड़ी टिकाई और गीता के लिए एक आइसक्रीम खरी दी चीडिया घर के चपकन लगा इस पाठ में कौन पौन से जानवरों की बात की गई है एक बार हम याद कर लेते हैं सबसे पहले सेर उसके बाद बंदर लंगूर गेंडा चीराफ भालू मचली बतक कचुआ मगर, चीडिया, तोता, कातुआ, मोर, सुतुरमुर्ग, हाथी और उट तो चलो बल्चो इस पाठ को हम एक बार पढ़ लेते हैं कर गीता अपने दादा जी के साथ चीडिया घर गई थी उसने देखा कि सेर के पिंजरे के पास बहूत बीड थी सेर गर जां तो सब डर कर पीछे हट गए सामने लोग बंदर को मुम फली और केला खिला रहे थे दादा जी ने कहा देखो वह लिखा है चीडिया घर के जानवरों को खाना देना मना है गीता बोल उठी दादा जी वह देखे काले मुम का मंदर दादा जी हस पड़े और बोले बिटिया वह लंगूर है लंगूर का मुम काला होता है एक जग गेंडा दिखाई दिया जिसकी नाग पर बड़ा सा सिंग था साथ वाले बाडे में लंबी गर्दन वाला जीराफ दीरे दीरे टहल रहा था गीता दादा जी को खीचते हुए आगे ले गई वहाँ भालू दो पेरो पर खड़ा था एक तालाब में रंग बे रंगी मचलिया और बतक पेर रही थी गीता ने दादा जी को दूसरी और इसारा करके दिखाते हुए कहा दादा जी दादा जी वह देखिये पत्थर चल रहा है दादा जी उसे समझाते हुए बोले बिटिया यह कचुआ है जब इसे डर लगता है तो वह अपनी गर्दन और हाथ पेर अपने खोल में छिपा लेता है खोल इसका रक्षक है गीता दोड कर आगे गई एक बड़े तालाब में मगर तेर रहे थे जेसे ही एक मगर ने मुह खोला गीता ने डर कर दादा जी का हाथ पकड़ लिया कुछ और आगे एक बड़ा सा पिंचरा था उसमें बहुत सी चिडिया थी गीता ने खुशी से ताली बजाई और कहा वह देखो हरियल तो था दादा जी ने कहा हाँ और उदर देखो वह सफेद वाला विदेशी काका कहुआ है इसे कातुआ कहते है गीता जहल कर बोली दादा जी कुछ चिडिया तो हमारे गर के पास भी दिखाई देती है जैसे गोरेया पिछले सार पिक्निक पर हमने बाग में नाचता हुआ मोर भी देखा था दादा जी ने गीता को बताया कि सबसे बड़ा पक्सी सुतरमुर्ग होता है वह देखो सुतरमुर्ग पेड की चाया में खड़ा है चिडिया घर में हाथी और उटकी सवारी भी कर सकते है सामने आईस्क्रीम का एक ठेला था दादा जी ने अपनी लकडी टिकाई और गीता के लिए आईस्क्रीम खरी दी अब तक दोनों ठक चुके थे वह चिडिया घर के दरवाजे से बहार आये बस पकड़ी और अपने घर आ गए मिलतु बाड को अपार्टनों वांचन कर जो अने होमवर्थ कर जो आउता वीडियो मा आपने अपार्टना थोड़ा सवाल जवाब जोईसू त्या सुदी आउजो झाल